हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु स्टडी बस एन्मैट 2020 का ओफिशिल नोटिफिकेशन आ चुका है एन्मैट से जो मेजरली इनका फ्लैक्शिप कॉलेज है वो है नार्सिमन जी बॉम्बे वाला कैंपस तो इस पूरे बरे नोटिफिकेशन में क्या इंपोर्टेंट डेट्स है प सबसे पहले इस समय चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्यों क्यों कि अब जो है बैक टुबैक आपके कॉलेज को नोटिफिकेशन के फॉर्म एग्जामिनेशन की डेट्स इंपोर्टेंट इवेंट जो भी है उन सब के उपर मैं वीडियो लाता रहूंगा ताकि आपकी कोई प्र υ पृपर मैं आपको एक्जाम एक था लाते हमाँ जाएचनि को जीने पेनट बह्मेंगा से कोई चाइए नाई कोई अलग से अलग से तेस्लीज करने फिल फ्लेज़् आप की प्रेपरेशन यहां से हो जाएगी तो अगर भाई यह आप बाय करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं studybus.co.in यहां पर आप सारी details चेक कर सकते हैं इसके साथ ही अगर देखना आपको कितने number of mocks मिलेंगे क्या sexual mocks मिलेंगे तो यह आपको number of quantity study मिलेगी साथ में आपको study planner मिलेगा जहां पर डेट सेट कर सकते हैं गोल्स of the day आपके जनरेट हो जाएंगे इसके अलावा कुछ पूछना है तो मुझे इस number वाटसाइप कर देना डबल नाइन फाइट नाइन थी डबल सेट जीरो फाइप इसके है अब हम बात करते हैं सारी की सारी important details की NMAT में क्या-क्या changes हुएं कौन-कौन से top colleges है क्या important dates है सारी की सारी चीज़ों को understand करते हैं तो सबसे पहले जो इन्होंने dates release करी है officially वो release किये की registration date जो है वो है आपकी 1st August तो 1st August से आपका registration process start हो जाएगा and 5th October अबर तक आपका ये चलेगा हमें पता है NMAT का जो एक्जाम है वो आप थ्री times appear कर सकते हो आप एक साल में इसको तीन बार appear कर सकते हो जो इसकी window होती है उसके बीच में 15-15 days का gap लेके उसके बाद आप इसमें कर सकते हो जो आपका best score होता है वो आपका pick किया जाता है ठीक है तो जो एक्जाम की date start हो जाएगी एक्जाम आपका start हो जाएगा 6th October से and 19 December तक आप ये exam दे सकते हो तो इसमें क्या होता है generally जब आप इस college का form भरते हो इस exam का form भरते हो तो आपको यहाँ पर वो date देता है सारी dates आपके सामने अवेलेबल होती है आप अपने according date select करते हो कौन से दिन आप exam देने जाना चाहते तो more or less एक GMAT वाला pattern है जो ये exam follow करता है ठीक है इसके साथ अलग dates दे रखिए कब-कब आपने date को schedule कर सकते हो 1st August से 18th October तक साथ में इंपोर्टेंट नोटिविकेशन है वो ये है कि dates may change based on COVID-19 status and government directives तो भाई यहाँ पर surety नहीं हम सबको पता है कि आगे क्या situation होगी इसके बाद जो official आपका score guard है वो 31st March तक आ जाएगा final जो है जिसमें आपकी percentile वगरा sub mention होगी अगर हम exam का structure देखे तो बहुत major change इस साल NBAT ने किया है अपने exam में वो क्या किया है वह एक तो इनके section तीन section पहले भी होते थे तीन ही section आप है लेकिन अब इन्होंने क्या करा है जो number of questions है वो number of questions इन्होंने equal कर दिये language में आपके 36 questions, quant में आपके 36 questions, LR में आपके 36 questions तो total जो आपके number of questions होंगे वो 108 होंगे जो आपको time मिलेगा वो fix है आपके language में 28 minutes मिलेंगे, quants में आपको 52 minutes मिलेंगे and LR में आपको 40 minutes मिलेंगे total 120 minutes मतलब 2 hours का ये paper होता है, इस paper का अच्छा part ये है कि आप जो है अपने according जो है order select कर सकते हो, order मतलब कि आप language skill पहला करना चाते हो, आप quant करना चाते हो, LR करना चाते हो, उसके according आप arrange कर सकते हो, आपको एक exam candidates have a choice of selecting the correct order of the test section ठीक है, तो हर section में आपको इतना time मिलेगा, जि इसको भी समझ लेते हैं, ठीक है, तो scaled score कैसे आता है, अब आपने को एक चीज और पता हो जाएगी, कि जो आपका score हो within 48 hours आजाएगा, पहले last year तक क्या होता था, कि आप paper देते थे 10 days, 15 days, first window वालों का third window में, तो ऐसे चलता था, लेकिन अब आपके सामने ये best part है, कि आपन कर रहा है, क्योंकि body, GMAC है, जो दोनों paper कराती है, NMAT भी कराती है, GMAT भी कराती है, तो उसी structure को follow करा जा रहा है, इसमें जो score आपका निकल के आता है, वो है scaled score, scaled score का क्या मतलब होता है, ये समझो, जो आपने previously question answer करा है, this is a adaptive exam, adaptive मतलब समझ रहे हो, अब क्या होता है, जैसे cat का exam होता है, या IFT का exam होता है, जैट का exam होता है, इसमें पहले से question होते हैं, ठीक है, आपने question सही करा, गलत करा, इस बात का कोई फरक नहीं पड़ता, next question वही आना है, जो system में loaded है, लेकिन जो NMAT का paper है, इसमें क्या होगा, अगर आपने जो पिछला question है, वो सही करा है, तो next वाला question और difficult आएगा, आपने वो वाला question सही करा है, तो next वाला question और difficult आएगा, अगर आपने previously question गलत करा है, तो आगे वाला question असान आएगा, असान आएगा, इसका मतलब यह नहीं है, कि आप फटाफट से score कर लोगे, जो इनसान difficult question का answer कर रहा है, जो जादा कर रहा है, इसका तो back to back लगाता difficult difficult questions करे जा रहा है इसका मतलए उसको topic की clarity बहुत जादा है तो उसका scaled score जादा आएगा बात समझ रहे हो अब मालों को यह एक ऐसा spreader जो तुक्के मार रहा है यह जिसको आता नहीं है उसने गलत कर दिया एक सही एक गलत एक सही और एक गलत हो रहा है तो वो moderate व questions आते हैं than a low scoring candidate ठीक है क्योंकि जितने वो difficult questions करेगा इसका मतलब वो जादा एक तरह से हम बोल सकते skilled है यह जादा उसके पास knowledge है और वो जादा question कर पा रहा है तो एक दम GMAT में भी यही होता है GMAT को जो exam होता है इसमें भी आपको next question depend करता है कि आपने पिछला question सही कर रहा है because उसके साथ कौन से questions आयते हैं आपके सामने questions आये हैं यह बिलकुल एक software based paper है adaptive exam है जिसमें हर एक candidate के जो questions है वो अलग होंगे based on the performance of the previously answered questions ठीक है इसके बाद आपन लोग बात कर रहे है retakes की बाई retake कितने कर सकते हैं तो GMAT का जो exam है वो आप 3 बात दे सकते हो maximum ठीक है तो आपका best score होगा वो consider कर लिया जाएगा आपको हर बार retake के लिए अलग fees देनी पड़ती है तो वो आपको देखना है जितनी बार आपने paper दिया 48 hours में आपको देख रहा है बहुत अच्छा score आ गया है तो आप tension नहीं लो लेकिन अगर आपको लगता है आप इससे better कर सकते हो है बड़ यहां पर question निकल के आता है कि कौन सा best college है तो सबसे पहले जो NMAT का flagship course है flagship college है वो है नार्शी मुंज institute of management studies और इसका भी मुंबई वाला campus ठीक है इसके और campus भी है बैंगलार campus भी है आपका नवी मुंबई campus भी है बड़ जो main इनका flagship है वो है NMIMS मुंबई ठीक है इसके अलावा Xavier University भी है जो accept करती है यह आप try कर सकते हो IBS जो college है वो भी score accept करता है SDA Boco ने भी score accept करता है इसके अलावा जो नया college आया master's union school वो भी इस बार accept करेगा और भी इसके अलावा colleges है बट बहुत जादा अच्छे colleges इसके नीचे अभी नहीं है जैसे CAT के अंडर इतने आप backup के लिए Xavier, IBS या SDA Bocanee को रख सकते हो ठीक है तो यह मैंने आपको सारी के सारी information दी and math related जो notification आया है सारी के सारी चीज़े आपको समझ में आ गई होंगी इसके अलावा भई आप हमाने Instagram चैनल follow करने ना study was education यहाँ पे आपको daily basis update मिलते रहते हैं so all the very best thank you so much अब exam season start हो होने वाला है तो अपनी तयारी बिल्कुल फुल फ्लेजट करो आप forms एक के बाद आते रहेंगे college इसका notification आते रहेंगे exam के notification आते रहेंगे तो इसका मतलब हमें यह है कि यहाँ पर हमें अपना full and फ्लेजट बलब full final preparation करना है and top college में enter करना है अपना best performance हापर देके हमें आना है ठीक है तो take care good luck